तो नमस्कार दोस्तों सभी विस्की लवर भाईयों को एक विस्की लवर के ओर से नमस्कार और सबसे पहले दोस्तों होली की हारदिक शुट कामना है हैपी होली और हम लोग हमारे मित्र के साथ आज बैठे हैं और हम लोगों ने दोस्तों बंफर खरीदा है फोली के लिए और नाम आप लोग देख सकते हैं विंच सर अर डिलक्स मॉल्ट इसके लिखा हुआ है तो इसे दोस्तों पहली बार हम लोगों ने बाइक किया है इसे ज्यादा तो हमें इसके बारे हम कोई जानकारी नहीं है और इसमें जहां यह बनता है तो राइपू 36 गड़े में दोस्तों इसका प्राइज है यह बजट विस्क है दोस्तों 600 रुपे पड़ा रंग से तो दोस्तों काफी हद तक मुलाइस जैसा लग रहा है लेकिन काफी लोगों ने हमें बताया था कि यह बहुत ही अच्छा विस्क करते हैं उसके बाद आप लोगों से बात करेंगे देखिए दोस्तों काफी फूर्टी स्मेल है और देख सकते हैं इसका जो पर कॉप लगा हुआ है पूर करता हूं ढ़ा से लिए दोस्तों है गोल्डन कलर रहने का फाइदा यह कि आप जब इससे दारू पोर करते हैं तो बहुत ही आसानी से जाता है और इसकौब को देखिए बहुत आसानी से आप लोग इसमें पोर कर शकते हैं और गिरने का डर नहीं रहता बजट विसकी यह दोस्तों इसमें कॉक दिया है और प्रिंट अगर आप लोग देखें तो इस तरफ डिजाइन बना हूआ है एक लोगो ने हुए सेट आप लोग के डिको संधर और है लोगो कज़ों बना हुआ उस– अब देखते हैं दोस्तों इसमें टेस्ट और इसमें कुछ लिखा हुआ है दोस्तों डिलाइट्फुल फ्यूजन और फ़स्ट इंडियन मॉल्ट्स इसमें दोस्तों मिला क्या क्या चीजा मैं यह बताते था है मिनलाइज वाटर नेचरल स्प्रीट और कॉंटिनेंट्स प्रिमेंट्टिड कलर वन फिप्ट्य को मिला गया दोस्तों इसमें कलर तो इस तरह का कलर यह रहा है और नेचर इसमें नेचरल फ्लेवर एड़ किये गये हैं अब ब्लेंडर्ड वित मॉल्टेड मॉल्ट स्पिर्ट लिकावाए तो अब दोस्तों 600 रुपए का बंफर है अच्छाटिस गड़ में इतना सस्ता होता नहीं दारू लेकिन फिर भी देखते हैं बज़ट विस्की जैसा है इसका टेस्ट दोस्तों पहले इसमें मैं नोजिंग करता हूं उसका है तो जैसे हम रखाने चांब दोस्तों जैसे बहुत ही कुछ-कुछ विस्की जैसे रहतै है जैसे बहुत ही तो कोई ons मे लाता है और बहुत ही ना को फिट करता है Sir तो ऐसा कुछ भी नहीं है दोस्तों काफी मिठास सी महसूस हो रही है इसमें मैं इसे एक सिप लेकर देखता हूं दोस्तों उसका बताता हूं इसका टेश्ट कैसा है ऊदाँ हैने चाहिं है तो दोस्तों बहुत ज्यादा हुरस नहीं है लेकिन हलका से टंग को हिट रही है टंग के टी सिप पर और काफी स्मूटली अंदर जा रही दोस्तों और एक बार इसमें पानी मिलाता हूं थोड़ा सा उसके बाद दोस्तों मैं इसे ट्राई करके आपको बताता हूं इसके बाद कैसा है क्योंकि हलका सा बर्न दे रही है थोड़ा सा पानी मिलाया तो दोस्तों पानी मिलाने के बाद तो बिल्कुल स्मूथ हो गया है काफी अच्छा लग रहा है तो आप लोग इसे जरूर बाई कीजिए अगर आप लोग के छेत्र में कहीं मिलता है तो तो चलिए दोस्तों मिलता है नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए चाहेंगे आप लोग उनसे इजाजत थांक्यू दोस्तों